Good morning friends, welcome to shorthand helpline. Good morning stenography series में आप सभी का स्वागत है, जहां आपको मिलता है प्रतिदिन 80, 90, 100 और 110 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन। अगर आप इससे ऊपर के डिक्टेशन लिखना चाहते हैं तो हमारे हैप्पी स्टेनोग्राफी को जरूर ज्वाइन करें। अब आप ज्वाइन कहाँ से करेंगे तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जरूर चेक करें, वहाँ पे एक लिंक दी गई है, वहाँ से आप हमें डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। तो इसमें आपको मिलेगा 80 शब्द प्रति मिनट के जागरण और 90 में मिलेगा हिंदुस्तान और 100 में मिलेगा जागरण और 110 में मिलेगा हिंदुस्तान। यानी कि सभी मैटर्स जो होंगे वो अलग अलग होंगे। अलग यानी कि 80 और 90 मिलेगा आपको, 80 में जागरण, 90 में हिंदुस्तान, 100 में जागरण तो 110 में हिंदुस्तान। तो चलिए इसके पहले हम इनके कठिन वर्ड्स और outlines को देख लेते हैं। सबसे पहले जागरण के देख लेते हैं, फिर उसके बाद हिंदुस्तान टाइम्स के। संबोधित करते हुए, तो संबोधन, संबोधित के ये मैंने फिक्स आउटलाइन मैंने आपको बताई थी Steno Helpline यूट्यूब चैनल पर, वहाँ से आपने देखी होगी Steno Speed Rules में संबोधित, और इसमें हमने करते हुए जोड़ दिया। हुए के लिए हम ह का सर्किल बनाते हैं या ह पूरा लिखते हैं तो वो हुए पढ़ा जाता है। गुमराह नहीं कर सकता, तो गुमराह के लिए ग लाइन कट करेंगे ताकि ओ की मात्रा जुड़ जाए, म और र और ह लिखा हमने, एंड इसी में हमने नहीं लिख दिया और डैश लगा करके कर सकता जोड़ दिया हमने। आ, कर सका और कर सकता में मैंने आपको डिफरेंस बताया था। कर सका केवल रखा तो श और क रहता है और सकता है तो श क और त लिखेंगे ताकि हमें ट्रांसक्रिप्ट करते समय कोई भी प्रॉब्लम ना आए। आभास होना चाहिए कि, तो आभास के लिए अ और भ और श और डैश लगा करके होना और चाहिए का चाप लगा करके और डैश लगा करके की लगा देंगे। संशय छट रहा है तो संशय के लिए श और फिर श का आंकड़ा, फिर य और छट रहा है के लिए छ और ट को बड़ा करेंगे तो रहा रही रह जुड़ जाएगा। बहुसंख्यक, बहुसंख्यक, अल्पसंख्यक मैंने आपको बताया था, लेकिन यहाँ पे आया तो देख लेते हैं। बहु और संख्यक के लिए डैश लगा करके क और बहुवचन की बिंदी लगा देंगे। यह स्पष्ट करना चाहिए, तो यह ये का शब्द चिन्ह होता है और स्पष्ट के लिए मैंने आपको बताया था स और ट ही लिखेंगे, ना कि इष्ट का चाप फिर प फिर इष्ट का चाप, वो ज़्यादा सिंगल लिखते हैं। यानी कि अगर हम 70 की स्पीड लिख रहे हैं तो हम अलग अलग से लिख सकते हैं, लेकिन अगर हमें जोड़ के लिखना है तो हमें ऐसे लिख करना पड़ेगा। स्पष्ट और कम र का आंकड़ा और नौ की तरफ चाहिएगा चाप और डैश लगा करके की का आंकड़ा लगा देंगे। यह कहा जा रहा है कि, तो यह ये का शब्द चिन्ह और कहा क और ह ज को बड़ा करेंगे तो रहा रही रह जुड़ जाएगा और लास्ट में है कि का आंकड़ा लगा देंगे। नेक्स्ट, एहसास होना चाहिए कि, तो एहसास के लिए डैश लगाएंगे और या न लगाएं तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप ऐसे ही पढ़ ले रहे हैं तो अ ह और श पूरा लिखेंगे, फिर श का आंकड़ा लगाएंगे और डैश लगा करके होना चाहिए और डैश लगा करके की लिख देंगे। कहना कठिन है कि, तो कहना के लिए क ह न पूरा लिखेंगे, किन किंतु कठिन का शब्द चिन्ह होता है और है की का आंकड़ा लिख देंगे। मोर्चा खोल दिया है तो मोर्चा के लिए म में र का आंकड़ा च और इसी में हमने ख में ल का आंकड़ा जोड़ दिया है और दिन दे दिया का शब्द चिन्ह और है का आंकड़ा लगा दिया है। बहकाया जा रहा है तो बहकाए के लिए ब ह क यानी ब ह का आंकड़ा फिर क य और ज को बड़ा करेंगे तो रहा रही रहे जुड़ जाएगा और है की का आंकड़ा। तो ये तो रही दैनिक जागरण। अब बढ़ते हैं हिंदुस्तान टाइम्स को। वीडियो को लाइक करना और कमेंट करना और शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूला करें आप, ताकि ऐसे ही हम वीडियो आपके लिए लेकर आते रहें। पश्चिम एशिया, तो पश्चिम एशिया के लिए प और श यानी पश्चिम की फिक्स आउटलाइन और एशिया के लिए हमने केवल श और य का आंकड़ा लगा दिया है। अगर आप चाहें तो श से कट भी कर सकते हैं। धकेल दिया है तो धकेल ध आप जानते ही होंगे दोनों तरफ से बनाया जाता है, तो क में ल का आंकड़ा के सुटेबल के सुटेबिलिटी के लिए हमने ये इधर से ध बनाया है, क्योंकि अगर हम ध इस साइड में बनाते हैं राइट साइड में, तो क में ल का आंकड़ा बनाने में थोड़ी सी दिक्कत होती और हमें पढ़ने में भी दिक्कत होती, तो इसलिए हमने इधर से बनाया है। क में ल का आंकड़ा और दिन दी दिया का शब्द चिन्ह और है लगा दिया है। अमेरिकी ड्रोन, तो अमेरिका के फिक्स आउटलाइन, तो अमेरिकी और ड्रोन के लिए ड में र का आंकड़ा फिर न का आंकड़ा। विश्व बाजार, तो विश्व लिखा हमने, ब से कट कर दिया बाजार और मे के लिए छोटा सा म बनाते हैं। यह भी लग रहा था, तो यह भी, यह भी का शब्द चिन्ह होता है और ल उसे बड़ा करेंगे तो रहा रही रहे और था के लिए था लिखते हैं केवल। आयतुल्लाह खामेनेई, तो ये नाम है, तो अ, अगर आप अस्सी या नब्बे की स्पीड लिख रहे हैं ना, तो कोई नाम अगर आए तो उसे आप ज़्यादा से ज़्यादा पूरा बनाने की कोशिश करें या फिर अच्छे से बनाने की कोशिश करें, उसमें कोई भी शॉर्ट ट्रिक ना अपनाएं, क्योंकि अ, हमें बाद में पढ़ने में बहुत दिक्कत होती है। तो हमने आयतुल्लाह के लिए अ य लिखा है, तो हमें ल का आंकड़ा फिर ह का आंकड़ा लगा दिया, तो ये हो गया आयतुल्लाह, और ख से कट कर दिया ताकि खामेनेई हो जाए। लेकिन अगर आपके पास टाइम है, स्पीड कम है, तो खामेनेई को भी आप पूरा लिखें। धमकी दे दी है, तो धमकी के लिए ध म और क और यदि दाम दे देना देता से दे और दिन दी दिया से दी और है। यह भी सच है कि, तो यह भी का शब्द चिन्ह और सच है कि इसमें जोड़ देंगे। डोनाल्ड ट्रंप, ये मैंने कई बार आपको बताया है, लेकिन अगर आप भूल गए हो तो आप देख लीजिए फिर से। ड और लाइन के ऊपर लिखते हैं, सॉरी लाइन पर लिखते हैं ताकि ओ की मात्रा पड़ी जाए, डो और न में ल का आंकड़ा फिर ड, तो डोनाल्ड और जस्ट उसके बगल में हम ट लिख देंगे तो हो जाएगा डोनाल्ड ट्रंप। धारणा यह है कि, तो धारणा ध लाइन के ऊपर लिखेंगे ताकि आखिरी मात्रा जुड़ जाए, ध र न और यह है कि जोड़ देंगे। यह साफ दिख रहा है, तो यह साफ और द को बड़ा करेंगे तो रहा रही रहे जुड़ जाएगा और है कि का आंकड़ा। तो ये तो रही आउटलाइन। और अगर आप रिपोर्टर की तैयारी कर रहे हैं, कोर्ट की तैयारी कर रहे हैं, संसदीय, संपादकीय, ये सभी डिक्टेशन अगर एक साथ प्रतिदिन प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे हैप्पी स्टेनोग्राफी से ज़रूर जुड़ें। और ऐसा नहीं है कि हम, अगर आप हैप्पी स्टेनोग्राफी से जुड़ते हैं तो आपको ये डिक्टेशन नहीं दी जाएगी, ये यूट्यूब की डिक्टेशन तो आपको मिलती ही रहेगी। इसके अलावा भी आपको छः प्रकार के डिक्टेशन दिए जाते हैं उसमें, वो भी अलग-अलग स्पीड में, जो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो। तो सिंपली आपको करना क्या है, मैसेज करना है और आपको वेबसाइट का इंटरफेस दिया जाएगा एंड उसके साथ ही आपको डिक्टेशन प्लस पीडीएफ भी दिया जाएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अब 80 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन। 80 जागरण है और 90 हिंदुस्तान है। 80 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट होगा 3 सेकेंड बाद। स्टार्ट। जोधपुर में एक जनसभा को संबोधित करते हुए गृह मंत्री अमित शाह ने नागरिकता संशोधन कानून यानी सीएए पर एक इंच भी पीछे न हटने की बात कहकर यही स्पष्ट किया कि सरकार अपने फैसले पर अडिग है, उसे अडिग रहना भी चाहिए, क्योंकि अब इस कानून से पीछे हटने का मतलब होगा दुष्प्रचार और साथ ही भ्रम एवं हिंसा फैलाने वाली राजनीति के समक्ष घुटने टेकना। विपक्ष को भी यह समझ आए तो बेहतर कि वह किसी मसले पर लोगों को बहुत दिनों तक गुमराह नहीं कर सकता। उसे इसका आभास होना चाहिए कि नागरिकता संशोधन कानून को लेकर उपजा संशय छड़ रहा है और लोग यह समझने लगे हैं कि यह तो वह कानून है जिसका किसी भारतीय नागरिक से कोई लेना देना ही नहीं। यदि विपक्ष यह मांग नहीं रह, कर रहा है कि बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बहुसंख्यकों को भी नागरिकता संशोधन कानून के दायरे में लाया जाए, तो फिर उसे यह स्पष्ट करना चाहिए कि वह चाहता क्या है। उसे यह भी बताना होगा कि उसकी ओर से किस आधार पर यह कहा जा रहा है कि यह कानून भेदभाव भरा और संविधान के खिलाफ है। ध्यान रहे कि नागरिकता कानून के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जो तमाम याचिकाएँ दायर की गई हैं, उनमें एक बड़ी संख्या विपक्षी नेताओं की ओर से दायर याचिकाओं की है। आखिर ये याचिकाएँ दायर करने वाले विपक्षी नेता सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतज़ार करने के लिए तैयार क्यों नहीं? विपक्षी नेताओं को इसका भी एहसास होना चाहिए कि वे अब नागरिकता रजिस्टर यानी एनआरसी को नागरिकता संशोधन कानून के साथ जबरन नत्थी नहीं कर सकते, क्योंकि प्रधानमंत्री के बाद गृह मंत्री की ओर से भी यह स्पष्ट किया जा रहा है कि फिलहाल इसे लेकर कोई पहल नहीं हो रही है। क्या इसके बाद भी विपक्ष एनआरसी को लेकर लोगों को भ्रमित और भयभीत करने का काम जारी रखेगा? कहना कठिन है कि वह क्या करेगा, लेकिन यह तो स्पष्ट ही है कि उसने जनसंख्या रजिस्टर यानी एनपीआर के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। यह तब है जब एनपीआर जनगणना का हिस्सा है। एनपीआर के खिलाफ लोगों को जिस तरह इसके लिए बहकाया जा रहा है कि वे न तो कोई कागज़ दिखाएँ और न ही किसी तरह का फॉर्म भरें, उसे देखकर तो यही लगता है कि जनगणना के खिलाफ मोर्चा खोला जा सकता है। चूँकि सत्ता पक्ष विपक्षी दलों के तेवरों से परिचित हो चुका है, इसलिए उसे भी उन कारणों की तह तक जाने और उसका निवारण करने की ज़रूरत है, जिनके चलते कुछ लोग सीएए पर जनता को इतनी आसानी से गुमराह करने में सफल हो गए।
अस्सी शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है नब्बे शब्द प्रति मिनट, जो कि है हिंदुस्तान टाइम्स। स्टार्ट होगा फोर सेकेंड बाद। वीडियो को लाइक करना और कमेंट करना और शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। स्टार्ट। किसी देश के सैन्य प्रमुख को हमला करके मार देने का अर्थ सिर्फ एक ही होता है, उस देश के खिलाफ युद्ध का ऐलान। अमेरिका ने एक झटके में पश्चिम एशिया को युद्ध की ओर धकेल दिया है। किसी भी तरह का सैनिक संघर्ष अगर हुआ तो बात सिर्फ अमेरिका और ईरान तक सीमित नहीं रहेगी। इसका ताप पूरी दुनिया को ही कई दाग देगा। जैसे ही यह खबर आई कि अमेरिकी ड्रोन ने इस्लामिक रिवॉल्यूशनरी गार्ड कोर के प्रमुख कासिम सुलेमानी को इराक के बगदाद हवाई अड्डे के पास मार गिराया, विश्व बाजार में पेट्रोलियम के भाव एकाएक बढ़ गए। इस हमले में इराकी मिलिशिया के कमांडर अबू मेहंदी समेत सात और लोग मारे गए हैं। जाहिर है यह मामला सिर्फ ईरान और अमेरिका तक सीमित नहीं है। इराक भी इस हमले की चपेट में आ गया है। हमला जिस तरह से अचानक हुआ, उसने पश्चिम एशिया को ही नहीं, पूरी दुनिया को, यहाँ तक कि खुद अमेरिका के लोगों को भी चौंका दिया। ईरान और अमेरिका के बीच तनाव पिछले काफ़ी समय से बढ़ रहा था। यह भी लग रहा था कि वे दोनों सीधे टकराव की ओर बढ़ रहे हैं, लेकिन यह किसी ने नहीं सोचा था कि संघर्ष की इतनी आक्रामक पहल अमेरिका की ओर से होगी। ईरान के लिए कासिम सुलेमानी का क्या महत्व है, इसे इससे समझा जा सकता है कि वह सिर्फ वहाँ की सेना के प्रमुख ही नहीं थे। माना जाता है कि वह वहाँ के धार्मिक नेता आयतुल्लाह खामेनेई के बाद वहाँ के सबसे लोकप्रिय शख्स भी थे। जाहिर है, ईरान भी इस हमले को हल्के में नहीं ले सकता। उसने भी बदला लेने की धमकी दे दी है। तनाव इतना ज़्यादा है कि कुछ विश्लेषक यहाँ तक कह रहे हैं कि यह आग दुनिया को तीसरे विश्व युद्ध की ओर ले जा सकती है। उम्मीद करनी चाहिए कि मामला इतना नहीं बढ़ेगा और इस तनाव में पूरी दुनिया के देश शामिल नहीं होंगे। लेकिन यह भी सच है कि शायद ही दुनिया का कोई ऐसा देश होगा जो इस तनाव की मार से बच पाएगा। फारस की खाड़ी में जब भी तनाव हुआ है तो तेल के दाम आसमान पर पहुँचे हैं। इस समय संकट यह भी है कि पूरी दुनिया मंदी से त्रस्त है और तेल के दामों में होने वाली कोई भी बढ़ोतरी सभी लोगों और देशों के कष्टों को बहुत ज़्यादा बढ़ा सकती है। लेकिन यह भविष्य की बात है। फिलहाल तो पूरी दुनिया इस सवाल से जूझ रही है कि अमेरिका के लिए अचानक ऐसी कार्रवाई की क्या ज़रूरत आन पड़ी थी। डोनाल्ड ट्रंप के अमेरिकी राष्ट्रपति बनने के बाद से ईरान और अमेरिका जिस तरह से उलझे हैं, उसमें किसी भी अनहोनी के होने की आशंका हमेशा से ही मंडरा रही थी। इस हमले के बाद एक और महत्वपूर्ण चीज़ यह हुई है कि अमेरिका ने न सिर्फ कार्रवाई की बात स्वीकार की है, बल्कि यह भी कहा कि यह कदम राष्ट्रपति ट्रंप के निर्देश पर उठाया गया है। सरकार की ओर से हमले का सेहरा ट्रंप के सिर पर बांधने के कारण बहुत से लोग इसे अमेरिका में इस साल होने वाले राष्ट्रपति चुनावों से भी जोड़कर देख रहे हैं। धारणा यह है कि ट्रंप इस चुनाव को अमेरिकी राष्ट्रवाद की लहर पैदा करके जीत लेना चाहते हैं। सच जो भी हो, यह साफ दिख रहा है कि अमेरिका ने जो कार्रवाई की उसकी कोई ज़रूरत कहीं से भी नहीं थी। इतनी आक्रामक पहल से आसानी से बचा जा सकता था। नब्बे शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट सॉरी ख़त्म हो गया। अब बारी है सौ शब्द प्रति मिनट की डिक्टेशन की। स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद। स्टार्ट। जोधपुर में एक जनसभा को संबोधित करते हुए गृह मंत्री अमित शाह ने नागरिकता संशोधन कानून यानी सीएए पर एक इंच भी पीछे न हटने की बात कहकर यही स्पष्ट किया कि सरकार अपने फैसले पर अडिग है, उसे अडिग रहना भी चाहिए, क्योंकि अब इस कानून से पीछे हटने का मतलब होगा दुष्प्रचार और साथ ही भ्रम एवं हिंसा फैलाने वाली राजनीति के समक्ष घुटने टेकना। विपक्ष को भी यह समझ आए तो बेहतर कि वह किसी मसले पर लोगों को बहुत दिनों तक गुमराह नहीं कर सकता। उसे इसका आभास होना चाहिए कि नागरिकता संशोधन कानून को लेकर उपजा संशय छट रहा है और लोग यह समझने लगे हैं कि यह तो वह कानून है जिसका किसी भारतीय नागरिक से कोई लेना देना ही नहीं। यदि विपक्ष यह मांग नहीं कर रहा है कि बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बहुसंख्यकों को भी नागरिकता संशोधन कानून के दायरे में लाया जाए तो फिर उसे यह स्पष्ट करना चाहिए कि वह चाहता क्या है। उसे यह भी बताना होगा कि उसकी ओर से किस आधार पर यह कहा जा रहा है कि यह कानून भेदभाव भरा और संविधान के खिलाफ है। ध्यान रहे कि नागरिकता कानून के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जो तमाम याचिकाएँ दायर की गई हैं, उनमें एक बड़ी संख्या विपक्षी नेताओं की ओर से दायर याचिकाओं की है। आखिर ये याचिकाएँ दायर करने वाले विपक्षी नेता सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार करने के लिए तैयार क्यों नहीं?
विपक्षी नेताओं को इसका भी एहसास होना चाहिए कि वे अब नागरिकता रजिस्टर यानी एनआरसी को नागरिकता संशोधन कानून के साथ जबरन नत्थी नहीं कर सकते, क्योंकि प्रधानमंत्री के बाद गृह मंत्री की ओर से भी यह स्पष्ट किया जा रहा है कि फिलहाल इसे लेकर कोई पहल नहीं हो रही है। क्या इसके बाद भी विपक्ष एनआरसी को लेकर लोगों को भ्रमित और भयभीत करने का काम जारी रखेगा? कहना कठिन है कि वह क्या करेगा, लेकिन यह तो स्पष्ट ही है कि उसने जनसंख्या रजिस्टर यानी एनपीआर के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। यह तब है जब एनपीआर जनगणना का हिस्सा है। एनपीआर के खिलाफ लोगों को जिस तरह इसके लिए बहकाया जा रहा है कि वे न तो कोई कागज़ दिखाएं और न ही किसी तरह का फॉर्म भरें, उसे देखकर तो यही लगता है कि जनगणना के खिलाफ मोर्चा खोला जा सकता है। चूँकि सत्ता पक्ष विपक्षी दलों के तेवरों से परिचित हो चुका है, इसलिए उसे भी उन कारणों की तह तक जाने और उसका निवारण करने की ज़रूरत है, जिनके चलते कुछ लोग सीएए पर जनता को इतनी आसानी से गुमराह करने में सफल हो गए। सौ शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है 110 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की। स्टार्ट करते हैं 110 शब्द प्रति मिनट। अगर आप 120 शब्द प्रति मिनट और 140 और 160 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन प्रतिदिन, वो भी 10 मिनट तक लिखना चाहते हैं, तो हमारे हैप्पी स्टेनोग्राफी को जरूर ज्वाइन करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब 110 शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन। स्टार्ट। किसी देश के सैन्य प्रमुख को हमला करके मार देने का अर्थ सिर्फ एक ही होता है, उस देश के खिलाफ युद्ध का ऐलान। अमेरिका ने एक झटके में पश्चिम एशिया को युद्ध की ओर धकेल दिया है। किसी भी तरह का सैनिक संघर्ष अगर हुआ तो बात सिर्फ अमेरिका और ईरान तक सीमित नहीं रहेगी, इसका ताप पूरी दुनिया को ही कई दाग देगा। जैसे ही यह खबर आई कि अमेरिकी ड्रोन ने इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड कोर के प्रमुख कासिम सुलेमानी को इराक के बगदाद हवाई अड्डे के पास मार गिराया, विश्व बाजार में पेट्रोलियम के भाव एकाएक बढ़ गए। इस हमले में इराकी मिलिशिया के कमांडर अबू मेहंदी समेत सात और लोग मारे गए हैं। जाहिर है यह मामला सिर्फ ईरान और अमेरिका तक सीमित नहीं है, इराक भी इस हमले के लपेटे में आ गया है। हमला जिस तरह से अचानक हुआ, उसने पश्चिम एशिया को ही नहीं, पूरी दुनिया को, यहाँ तक कि खुद अमेरिका के लोगों को भी चौंका दिया। ईरान और अमेरिका के बीच तनाव पिछले काफ़ी समय से बढ़ रहा था। यह भी लग रहा था कि वे दोनों सीधे टकराव की ओर बढ़ रहे हैं, लेकिन यह किसी ने नहीं सोचा था कि संघर्ष की इतनी आक्रामक पहल अमेरिका की ओर से होगी। ईरान के लिए कासिम सुलेमानी का क्या महत्व है, इसे इससे समझा जा सकता है कि वह सिर्फ वहाँ की सेना के प्रमुख ही नहीं थे। माना जाता है कि वह वहाँ के धार्मिक नेता आयतुल्लाह खामेनेई के बाद वहाँ के सबसे लोकप्रिय शख्स भी थे। जाहिर है ईरान भी इस हमले को हल्के में नहीं ले सकता, उसने भी बदला लेने की धमकी दे दी है। तनाव इतना ज़्यादा है कि कुछ विश्लेषक यहाँ तक कह रहे हैं कि यह आग दुनिया को तीसरे विश्व युद्ध की ओर ले जा सकती है। उम्मीद करनी चाहिए कि मामला इतना नहीं बढ़ेगा और इस तनाव में पूरी दुनिया के देश शामिल नहीं होंगे, लेकिन यह भी सच है कि शायद ही दुनिया का कोई ऐसा देश होगा जो इस तनाव की मार से बच पाएगा। फारस की खाड़ी में जब भी तनाव हुआ है तो तेल के दाम आसमान पर पहुँचे हैं। इस समय संकट यह भी है कि पूरी दुनिया मंदी से त्रस्त है और तेल के दामों में होने वाली कोई भी बढ़ोतरी सभी लोगों और देशों के कष्टों को बहुत ज़्यादा बढ़ा सकती है। लेकिन यह भविष्य की बात है। फिलहाल तो पूरी दुनिया इस सवाल से जूझ रही है कि अमेरिका के लिए अचानक ऐसी कार्रवाई की क्या ज़रूरत आन पड़ी थी। डोनाल्ड ट्रंप के अमेरिकी राष्ट्रपति बनने के बाद से ईरान और अमेरिका जिस तरह से उलझे हैं, उसमें किसी भी अनहोनी के होने की आशंका हमेशा से ही मंडरा रही थी। इस हमले के बाद एक और महत्वपूर्ण चीज़ यह हुई है कि अमेरिका ने न सिर्फ कार्रवाई की बात स्वीकार की है, बल्कि यह भी कहा कि यह कदम राष्ट्रपति ट्रंप के निर्देश पर उठाया गया है। सरकार की ओर से हमले का सेहरा ट्रंप के सिर पर बांधने के कारण बहुत से लोग इसे अमेरिका में इस साल होने वाले राष्ट्रपति चुनावों से भी जोड़कर देख रहे हैं। धारणा यह है कि ट्रंप इस चुनाव को अमेरिकी राष्ट्रवाद की लहर पैदा करके जीत लेना चाहते हैं। सच जो भी हो, यह साफ दिख रहा है कि अमेरिका ने जो कार्रवाई की उसकी कोई ज़रूरत कहीं से भी नहीं थी। इतनी आक्रामक पहल से आसानी से बचा जा सकता था। 110 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन भी समाप्त हुआ। ऐसे ही प्रतिदिन आपको डिक्टेशन मिलता रहे, इसके लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें, ताकि जो भी वीडियोस हम अपलोड करें उसके नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।